नमस्कार, मैं हूं चंद्रकांता राजपुरोहित। आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel CKR kitchen में। तो आइए आज हम बनाते हैं राजस्थान की बीकानेरी शाही सांगरी काजू की सब्जी, जो कि बहुत ही स्पेशल होती है, राजस्थान की पारंपरिक रेसिपी है और बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। अब तक आपने कुकिंग चैनल को यूट्यूब पर CKR kitchen cooking channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन नहीं दबाया तो प्लीज़ तुरंत कर लें, ताकि नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचते रहें। तो यहाँ पे हमने ये सांगरियाँ पानी में भिगोई थी। तो ये सांगरियों को हमें अच्छे से पहले धो लेना है और फिर तेज उबलते हुए गर्म पानी में थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा नमक डालकर हमने इसको आठ से दस घंटों के लिए भिगो दिया था। तो देखिए, तेज उबलते हुए पानी में आप भिगोएंगे तो ये एकदम इस तरीके से सॉफ्ट हो जाएगी। और हल्दी और नमक डालने से क्या होगा कि जो ये सांगरिया का जो काला काला कलर है वो एकदम साफ़ हो जाता है और एकदम ये इस तरीके से साफ़ सुथरी येलो कलर में आ जाती है। तो बनी हुई सब्जी भी बहुत ही अच्छी दिखती है। और यहाँ पे हमने लिए हैं कुछ ड्राई फ्रूट, जैसे कि काजू और थोड़ी किशमिश। तो काजू से किशमिश की मात्रा को थोड़ा कम रखना है। तो ये लगभग दो मुट्ठी के करीब हमने ड्राई फ्रूट लिए। इसको भी हमने थोड़े गुनगुने पानी में आधा एक घंटा के लिए भिगो दिया था ताकि काजू सॉफ्ट हो जाएं। और अब सांगरी को हमने दो तीन उबाल लगा लिया था भीगने के बाद में। दो तीन बार बॉईल कर लें बस, बहुत ज़्यादा उबालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि गर्म पानी में ही भिगोई हुई है, बहुत ज़्यादा ओवर भी इसको गलाना नहीं है। अब सूखे मसाले मिला देंगे। तो आधा चम्मच हल्दी, दो चम्मच धनिया पाउडर और लगभग दो से तीन चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर डाल दी और स्वाद के हिसाब से नमक डाल देंगे। तो Sangri ki sabji में मिर्च थोड़ी सी ज़्यादा ही होती है, थोड़ी चटपटी होती है सब्जी। कम मिर्च में फिर वो अच्छा परफेक्ट टेस्ट नहीं आ पाता है। अब ये भीगे हुए काजू और किशमिश भी इसमें ऐड कर देंगे हम और इन सभी को मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि सांगरी को बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है कि एकदम वो गल ही जाए। बस हमने भीगने के बाद में दो उबाल लिया था। दो बॉईल आने के बाद में आप इसको छलनी में डालकर और नल के नीचे अच्छे से वॉश कर लेंगे तो सारा जो भी इसका काला काला पानी है वो एकदम निकल जाएगा और एकदम ये येलो कलर में सांगरी आपकी तैयार हो जाएगी। तो अब हम पैन ले लेंगे और उसमें ऑयल डालेंगे। तो मैं यहाँ तिल के तेल में इसको बना रही हूँ। लगभग चार टेबल स्पून मैंने ऑयल ले लिया है और इसमें थोड़ा सा पानी का हम छींटा लगाएंगे क्योंकि जैसे ही ऑयल हमारा गर्म होगा और तुरंत हम जब इसमें ये सांगरी डालेंगे तो फिर कई बार क्या होता है कि सांगरी एकदम हार्ड हो जाती है ऑयल में, जैसे हम किसी भी चीज़ को तलते हैं ना उस तरीके से ये तल जाती है उसमें ऑयल में जाके, तो एकदम सख्त हो जाती है। तो फिर आप उसको कितना भी पकाओ तो फिर वो परफेक्ट हो ही नहीं पाती है। इसलिए उसको थोड़ा सा हम मॉइस्चर यानी कि नमी देने के लिए थोड़ा पानी का छींटा लगा देंगे ऊपर, ताकि वो एकदम ऑयल में जाते ही हार्ड ना हो। ऑयल गर्म हो गया, थोड़ा ज़ीरा डाल दिया हमने और आठ दस कलियां लहसुन की जिसको हमने बारीक बारीक चॉप कर लिया था वो डाल देंगे। और वैसे तो राजस्थान में कई तरीक़ों से Sangri ki sabji बनाई जाती है, जैसे कि कैर सांगरी, दही वाली सांगरी और जो फ्रेश हरी सांगरी आती है ना जब मौसम में, वो भी बनाई जाती है। तो ये सारी रेसिपीज़ को मैंने अपने यूट्यूब चैनल में अपलोड किया हुआ है, एक बार जाके चेक ज़रूर करें। तो देखिए लहसुन के बाद में हमने हींग डाल दी थी चौथाई चम्मच, और हींग डालते ही तुरंत हम डाल देंगे ये सांगरी काजू और किशमिश का मिक्सचर, और स्लो फ्लेम पर अच्छे से इसको हमें मिक्स करना है ताकि जो मसाले हमने ऐड किए हैं ना वो अच्छे से पक जाए। और थोड़ा सा पानी हमने उस बर्तन में लिया है जिसमें मिर्च वगैरह लगी है, तो वो भी इसमें आ जाएगी। और थोड़ा एक मिनट के लिए हम इसको थोड़ा थोड़ा चलाते हुए पकाएंगे ताकि मसालों का कच्चापन निकल जाए। और फिर इसको हम ढक कर थोड़ा पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। और ये सब्जी इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है कि इसके आगे तो पनीर भी फैल है। ये राजस्थान की एक ऑथेंटिक शाही स्पेशल सब्जी है जो कि राजा महाराजाओं के ज़माने से बनाई जाती थी और हेल्थ के लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और इसे तीन चार दिनों के लिए स्टोर भी किया जा सकता है किसी सफ़र वगैरह में अगर आप जा रहे हैं तो। लेकिन इसे अगर आपको स्टोर करना है तीन चार दिन तो फिर इसमें आप काजू किशमिश का यूज़ ना करें और इसको बिल्कुल बिना पानी के ही फिर बनाया जाता है स्टोर करने के लिए। लेकिन हम इसे केवल एक दो दिनों के लिए बना रहे हैं तो इसमें हमने ड्राई फ्रूट थोड़ा पानी का यूज़ भी किया है। तो देखिए इसको हमने एक मिनट पकाने के बाद में ढक दिया था स्लो फ्लेम पर पाँच मिनट, लगभग पाँच से आठ मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर आप इसको पकाएं ताकि सारे जो मसालों का टेस्ट है वो अच्छे से सांगरी में मिक्स हो जाए। ये देखिए साइड से ऑयल दिखने लगा है, यानी कि सब्जी हमारी एकदम परफेक्ट बन चुकी है। तो इस सब्जी में थोड़ा सा ऑयल की मात्रा भी ज़्यादा होती है, मिर्च मसाले ऑयल थोड़े से तेज़ ही होते हैं, तभी ये सब्जी आपकी परफेक्ट बनेगी। ये देखिए एक सांगरी को हम दबा के देखते हैं, एकदम सॉफ्ट है। और ये देखिए सांगरी एकदम आपको एक एक अलग अलग दिख रही है, लेकिन जब दबा के देखेंगे तो एकदम सॉफ्ट है। तो यही इसका टेक्सचर होना चाहिए। सांगरी एकदम हलवा की तरह हो जाए तो फिर वो सब्ज़ी बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है। और अगर सांगरी हमारी हार्ड रहे, यानी कि खाते वक्त दांतों में एकदम हार्ड हार्ड महसूस हो, तो वो भी सब्ज़ी बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है। तो सब्जी का टेक्सचर बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए कि सांगरिया एकदम अलग अलग दिखे, लेकिन खाते वक्त एकदम अच्छे से पकी हुई फील हो। तो ये देखिए सब्जी से ऑयल दिखने लगा है, तो एक चम्मच अमचूर पाउडर ऐड कर दिया हमने इसमें। इसमें हल्की सी खटास आना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए ऑयल दिख रहा है आपको साइड में। तो एक से डेढ़ चम्मच यहाँ पे अमचूर पाउडर हम डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस हमने बंद कर दिया है। तो ये पराठे और पूरी के साथ जो इसका कॉम्बिनेशन है ना, बहुत ही शानदार होता है। तो ये देखिए ये तैयार है आपका राजस्थान की बीकानेरी सांगरी काजू की शाही सब्जी बनके तैयार है। तो एक बार रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें अपने फैमिली में, फ्रेंड्स में, या फिर जिन्हें भी खाना बनाने का शौक़ है ना उन्हें शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। अब तक अगर आपने नहीं किया है तो रेसिपीज़ आप लगातार देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब कर लें। तो ये देखिए सर्व कर दिया है हमने Shahi Sangri Kaju की sabji को। तो देखिए देखते ही बिल्कुल खाने का मन हो जाने वाला, इतनी ज़्यादा ये दिख रही है शानदार। तो फिर मिलेंगे हम एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।